9th science chapter 5 कोशिका के अंतर्गत Ncert Book के कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है, प्लैज्मा झिल्ली को वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली क्यों कहते हैं? तो यदि हम कोशिका का अध्ययन सूक्ष्मदर्शी की मदद से करें तो हमें प्रत्येक कोशिका में तीन गुण नॉर्मली दिखाई देते हैं, जैसे प्लैज्मा झिल्ली है, केंद्रक है, कोशिका द्रव्य है। और कोशिका के अंदर जितनी भी होने वाली क्रियाकलाप हैं और उसकी बाह्य, अगर हम बाहरी पर्यावरण से उसके पारस्परिक क्रियाओं को देखें तो वो इन्हीं गुणों के कारण संभव होता है। और उसमें एक है प्लैज्मा झिल्ली। अब इस प्लैज्मा झिल्ली को वर्णात्मक कार्य, अ, अ, पारगम्य झिल्ली क्यों कहते हैं? वास्तव में क्या होता है कि जो प्लैज्मा झिल्ली है, जिसको आप कोशिका झिल्ली भी, अ, कह रहे हैं, वो कोशिका की सबसे बाहरी परत है और ये कोशिका को क्या करती है, बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। तो जो बाहरी पर्यावरण है उससे, अ, अलग करने का काम करती है कौन, प्लैज्मा झिल्ली। लेकिन अब कोशिका को कुछ पदार्थ अंदर या बाहर भी, अ, लाना ले जाना होंगे, तो प्लैज्मा झिल्ली क्या करती है, कुछ पदार्थों को अंदर अथवा बाहर आने जाने देती है और उसी समय ये अन्य पदार्थों की गति को भी रोकती है। तो कुछ को जाने आने देती है, कुछ को रोकती है, जैसे एक, आ, आ, गेट के रूप में इस तरह से वो काम करती है। तो इसलिए प्लैज्मा झिल्ली को वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। जैसे, आ, अगर उदाहरण ले तो परासरण जिसको हम कहते हैं, तो परासरण में क्या होता है, इसमें वर्णात्मक, आ, जो हमारी झिल्ली होती है उसके द्वारा ही जल के अणुओं की क्या होती है, गति होती है। तो इसलिए हम कहते हैं कि प्लैज्मा झिल्ली जो है वो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली है। अब अगर हम अगले प्रश्न पर जाएं तो, अ, एक बहुत सरल प्रश्न बनता है कि कोशिका को जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्यों कहते हैं? मतलब जो कोशिका है वो जीवन की संरचनात्मक इकाई क्यों है, क्रियात्मक इकाई क्यों है? तो इसमें हम बता सकते हैं कि जो सजीव होते हैं, हमने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा है इसको, कि सजीवों में जो कोशिका होती है वो मूलभूत संरचनात्मक इकाई है। मतलब प्रत्येक जीवित कोशिका में क्या होता है, कुछ मूलभूत कार्य करने की क्षमता होती है और ये सभी सजीवों का गुण है, ठीक है ना। जैसे एक कोशिक जीव लें तो एक कोशिक जीव के उदाहरण है हमारा अमीबा है, पैरामीशियम है। तो अब जैसे अमीबा को लें तो ये भोजन का अंतर्ग्रहण करता है, पचाता है, श्वसन करता है, उत्सर्जन करता है, वृद्धि करता है, प्रजनन भी करता है। मतलब ये सारे काम कर रहा है एक कोशिक जीव होकर भी, है ना। तो क्या हम, हम समझ रहे हैं इसको कि ये कोशिका क्या बन गई, जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई बन गई। अगर हम बहुकोशिक जीवों में जाएं, जैसे हम मनुष्य ही हैं, तो हमें क्या होता है, श्रम विभाजन होता है। और ये जितने सारे यहाँ कार्य लिखे हैं ये सभी कार्य कोशिकाओं के विशिष्ट समूह या ऊतक के द्वारा संपन्न होते हैं। तो अगर जीव एक कोशिक हो या बहुकोशिक हो, सब में क्या दिखाई दे रहा है, सारे कार्य करने के लिए कोशिका ही क्या करती है, समस्त मूलभूत जैविक प्रक्रिया करती है। अतः कोशिका जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है, इस आधार पर हम ये कह सकते हैं।